Hello dear students, income tax 1961 के बारे में हम पढ़ रहे हैं। आज हमने पढ़ा था स्लैब रेट के बारे में, जिसको हम टैक्स रेट भी कहते हैं कि कितनी इनकम के ऊपर कितना टैक्स लगेगा। तो बहुत से बच्चे कंफ्यूज हैं, मैम समझ नहीं आ रहा है। तो सबसे पहले तो हम देखेंगे कि इनकम क्या है। Income one two three four five मैंने ऐसे डिफाइन किए हैं। पहले हम पढ़ेंगे इनकम फ्रॉम सैलरी, जो आपका अलग से एक टॉपिक है। सैलरी के ऊपर जितनी इनकम होगी, ओके। दूसरा है हाउस प्रॉपर्टी यानी एचपी से इनकम। हाउस प्रॉपर्टी से भी आपको इनकम होगी, वो भी आपने इनकम में इंक्लूड करनी है। अनदर वन है income from profit gain and business या प्रोफेशन। आपको अपने प्रोफेशन से या बिजनेस से कोई प्रॉफिट गेन होता है, इनकम होती है, तो वो भी आप उसमें लेंगे। इनकम फ्रॉम कैपिटल गेन, तो capital gain long term short term हमने पढ़ा है कि अगर आपको लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन और शेयर्स होता है टेन परसेंट टैक्स देना पड़ता है। Long term capital gain excluding the shares twenty percent है। शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन पे फिफ्टीन परसेंट टैक्स देना पड़ता है, सारा उसमें आता है। Income from other sources like as a casual income, तो उस पर आप भी टैक्स देते हैं थर्टी परसेंट। ये सारा का सारा इनकम इसमें हम क्या करेंगे, ग्रॉस टोटल इनकम बनाएंगे। ये आपकी नेट इनकम नहीं बनेगी, ये ग्रॉस टोटल इनकम बनेगी। उसके बाद हम क्या करेंगे, इनकम ऐसे डिडक्शंस। अभी मैंने आपको चेक करने के लिए कहा है कि मैंने जो यूट्यूब में वीडियोस डाली थी पहले वाली डिडक्शंस का वाली, तो वो आप पढ़ना है। उसमें से हम डिडक्शंस को लेस करते हैं। डिडक्शंस को लेस करने के बाद सेट ऑफ लॉसेज हैं, कौन कौन से सेट ऑफ लॉसेज है फर्दर हम पढ़ेंगे, उसको भी उसमें से हमें लेस करते हैं। फिर हमारे पास नेट टैक्सेबल इनकम बचती है, जिससे हमने टैक्स काटना होता है। अब जो टैक्सेबल इनकम है उस पर हम स्लैब रेट लगाते हैं। स्लैब रेट क्या होता है, जो हमें रेट ऑफ टैक्सेस हमने पढ़े हैं, टैक्स के ऊपर कितने रेट लगते हैं, उसी को हम स्लैब रेट कहते हैं। माना कि इसकी एज जो है सिक्सटी से कम है, इंडिविजुअल है सिक्सटी से कम है, तो आप अभी हमने टैक्स रेट पढ़ा कि दो लाख पचास हजार पे नील टैक्स लगेगा, दो लाख पचास हजार पाँच लाख के बाद आपका जो है वो फाइव परसेंट टैक्स लगेगा, और पाँच से दस ट्वेंटी एंड आपका दस लाख से अब थर्टी परसेंट टैक्स लगेगा। तो जब फाइव परसेंट आप कैलकुलेट करेंगे, कैसे करेंगे, टोटल इनकम जितनी भी टोटल इनकम है उससे पहले दो लाख पचास हजार लेस करना है, आफ्टर दैट आप उस पर फाइव परसेंट टैक्स लगाओगे। तो इसके बारे में अलग से मैं वीडियो डालूंगी प्रैक्टिकली कि कैसे आप स्लैब रेट कैलकुलेट करते हैं। आप उसके बाद एडवांस टैक्स, कभी कभार देखा होगा आपने एम्प्लॉइज ने कि पहले से ही टैक्स टीडीएस कट जाता है उनका, साल के एंड से पहले टीडीएस कट जाता है। तो टीडीएस अगर कटा है तो आप जितनी भी टैक्सेबल इनकम बनती है आपकी, माना किसी की तेरह हजार टैक्सेबल इनकम बनती है और उसका ऑलरेडी ग्यारह हजार पहले से कटा हुआ है, तो इसमें दो हजार आपका बचा है टैक्स पे करने, क्योंकि उसका पहले ही टैक्स कट चुका है, उसको पे करने की ज़रूरत नहीं है इतना। तो अगर एडवांस में कोई टैक्स कटा है तो उसको डिडक्ट कर लेंगे, टैक्स पेबल जो है वो आपका 2000 इसमें आएगा। तो ये थोड़ा सा आपने ध्यान रखना है कि इनकम जो है वो इनकम बहुत सी जगह से मिलती है, सैलरी से, हाउस प्रॉपर्टी से, बिजनेस से, कैपिटल गेन से, सोर्स से। तो ये सारी इनकम हम प्लस करेंगे, उसमें से टीडीएस को हम डिडक्ट करेंगे, जो भी हमें डिडक्शन एग्जम्पशंस मिलती हैं और जो सेट लॉसेज हैं उसको भी इससे लेस लेस करेंगे आफ्टर that. उसके बाद हम स्लैब रेट अप्लाई करते हैं। स्लैब रेट तीन कैटेगरी के होते हैं, सिक्सटी इयर्स के लिए अलग है, अब अब सिक्सटी ईयर के जो पर्सन है उनके अलग होगा और एटी इयर्स के पर्सन को अलग होता है। तो वो चीज़ अप्लाई होती है, उसको आप पढ़ें। बता दिया है मैंने अभी जस्ट, उससे पहले हमने लेक्चर लगाया है कि अब वीडियो भी अपलोड की है मैंने कि सिक्सटी ईयर्स के वाले कैंडिडेट को, उसमें एक और चीज़ है जो ईयर्स में व्यक्ति कौन, हाउस अनडिवाइडेड फैमिली भी आती है, बॉडी ऑफ इंडिविजुअल भी आएगा, आर्टिफिशियल पर्सन भी आएगा, तो उसमें सबके ऊपर वो चीज जो है टैक्सेबल इनकम सबके ऊपर अप्लाई होती है। ओके, ठीक है।